Good evening students, YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में जो प्रमुख ऐतिहासिक स्थल हैं सांची और संकिसा, इनके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा, कई बार एग्जाम में पूछ लेते हैं स्थलों के बारे में, तो आप वीडियो को ध्यान से देखिएगा। यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, और यदि आप लोगों के पास कोई सुझाव है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। तो चलिए पढ़ते हैं सांची एवं संकिसा। सबसे पहले पढ़ते हैं हम सांची। तो देखिए, सांची एक ऐसा स्थल है जो इतिहास का बहुत ही इम्पोर्टेंट स्थल है, ठीक है। तो चलिए, जो ये सांची है यह है मध्यप्रदेश की राजधानी भोपाल के समीप स्थित सांची बौद्ध स्तूपों के लिए संसार में प्रसिद्ध है, ठीक है। तो जो बौद्ध स्तूप है वो सबसे ज़्यादा कहाँ पे है? सांची में है। यहाँ पहाड़ी पर मौर्य शासक अशोक ने विशाल स्तूप का निर्माण करवाया था, ठीक है। यह जो स्तूप है यह ईंटों का बना था, जिसके चारों ओर लकड़ी की बाड़ लगी थी। तत्पश्चात यहाँ अनेक स्तूप, विहार तथा मंदिर बनवाए गए। ईसा पूर्व तीसरी शताब्दी से लेकर पांचवीं शताब्दी तक ईस्वी तक यहाँ निर्माण कार्य चलता रहा। सांची के दीर्घकाल तक बौद्ध धर्म से संबंधित रहने के कारण इनका नाम चैत्य या चैत्यगिरी प्रसिद्ध हुआ, ठीक है। सांची की पहाड़ी पर तीन स्तूप मिलते हैं, एक बड़ा तथा दो छोटे स्तूप। महास्तूप बुद्ध द्वितीय शोककालीन धर्म प्रचारकों का तथा तृतीय श्रीपुत्र और महामोदगल्यायन नामक बुद्ध के प्रिय शिष्यों के अवशेषों पर निर्मित है। इन्हें शुंग सातवाहन युग की रचना माना जाता है। अशोक द्वारा निर्मित महास्तूप शुंग काल में पाषाण पाटियों से जड़ा गया। लकड़ी के स्थान पर पाषाण वेदिका बनाई गई तथा चारों दिशाओं में चार तोरण लगा दिए गए। स्तूप का आकार भी द्विगुणित कर दिया गया। वस्तुतः इसके तोरण अत्यंत सुंदर, कलापूर्ण और आकर्षण हैं। वे बुद्ध के जीवन की घटनाओं तथा जातक कथाओं के चित्रों से भरे पड़े हैं और नीचे से ऊपर तक अलंकृत हैं। वे अपनी वास्तु से कहीं अधिक उत्कीर्ण अलंकरणों के लिए विख्यात हैं। इन पर सिंह, हाथी, धर्मचक्र, यक्ष, त्रिरत्न आदि के चित्र खुदे हुए हैं।
महास्तूप के दक्षिण द्वार के पास अशोक का स्तंभ खंडित अवस्था में है। यहाँ के दो गुहा मंदिरों के भी अवशेष मिलते हैं। सांची स्मारक भारतीय वास्तु एवं मूर्ति कलाओं की अमर कृतियाँ हैं। सांची से शिलाओं पर खुदे हुए कई लेख भी मिलते हैं। अशोक का लेख उसके स्तंभ पर खंडित अवस्था में है, जिसमें उसने संघ भेद रोकने हेतु राजाज्ञा प्रसारित की थी। वेदिकाओं पर अंकित लेखों में दानकर्ताओं के नाम सुरक्षित हैं, जिन्होंने स्मारकों के निर्माण में योगदान किया। इनमें शासक, भिक्षु, सामान्य जन सभी हैं। मुख्य स्तूप के दक्षिण द्वार पर उत्कीर्ण लेख में सातवाहन सातकर्णी का नाम है। सांची के लेखों से तत्कालीन समाज एवं धर्म के विषय में भी पर्याप्त जानकारी होती है। तो यह आपका था सांची। अब देखिएगा संकिसा। वो उत्तर प्रदेश के एटा जिले में स्थित संकिसा बसंतपुर नामक स्थान प्राचीन समय में एक प्रसिद्ध नगर था। यह पूर्वी पंचाल जनपद के अंतर्गत था। बुद्ध काल में इसका महत्व बढ़ गया। पाली कथाओं के अनुसार यहीं पर बुद्ध स्वर्ग से उतरे थे। इसे बौद्धों का प्रसिद्ध तीर्थ स्थल माना जाने लगा। यहाँ कई विहार तथा स्तूप निर्मित थे। फाह्यान इस नगर का वर्णन करते हुए लिखता है कि वहाँ के विहारों में 600-700 भिक्षु निवास करते थे। वेनसांग के अनुसार यहाँ अशोक द्वारा बनवाया गया 70 इंच ऊंचा स्तंभ था। जैन धर्म में इस स्थल को तीर्थंकर विमलनाथ की ज्ञान प्राप्ति का स्थान माना गया है। तो देखिए स्टूडेंट्स, सांची और संकिसा के बारे में इम्पोर्टेंट सूचना हमने आपको दी। इसी प्रकार से इतिहास विषय के बारे में आपको YouTube channel India old age पे और भी इंफॉर्मेशन मिलेगी। तो बने रहें YouTube channel IndiaOldDays पे।